छत्तीसगढ़ में महत्वाकांक्षी योजना mahtari vandan yojna का खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। उत्साह का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जगदलपुर में लाखों महिलाओं ने अपना पंजीयन कर लिया है। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़ प्रदेश में mahtari vandan yojna की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें हर विवाहित महिला को इसका लाभ मिलने जा रहा है। बस्तर जिले में शुरुआती सर्वे के अनुसार 2 लाख से अधिक महिलाएं पात्र हो सकती हैं, जिसमें से 1,79,000 महिलाओं ने योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन कर दिया है। 1,76,000 हितग्राहियों के आवेदन ऑनलाइन पोर्टल पर चढ़ा दिए गए हैं।
बस्तर जिला अंतर्गत हमारे सातों जनपदों में और 2 नगरीय निकायों में mahtari vandan yojna को लेकर काफ़ी उत्साह दिख रही है और अपेक्षा अनुसार लगभग 1,79,126 आवेदन आज सुबह 10 बजे तक हमको प्राप्त भी हो चुका है। मात्र 5 या 6 रिजेक्शन अभी सामने आए हैं। ये अच्छी बात है कि मतलब लोगों को मुनादी के रूप में और इश्तिहारों के रूप में जो यहाँ पे जिला प्रशासन के द्वारा काम किया गया था उसका एक परिणाम दिख रहा है कि बड़ी संख्या में हमारे पास आवेदन भी आ रहे हैं और बड़ी संख्या में सत्यापन करने के पश्चात बहुत कम मात्रा में रिजेक्शन हो रहा है। तो शासन की महत्वपूर्ण योजना है, मुझे पूरा विश्वास है कि समय पर इसको हम लोग कंप्लीट करा लेंगे।
छत्तीसगढ़ की विष्णुदेव साय सरकार ने विधानसभा चुनाव में इस योजना से महिलाओं को सीधा लाभ देने का वादा किया था। सरकार बनते ही समय गवाए बगैर सरकार ने इस पर अमल करना भी शुरू कर दिया। मुख्यमंत्री सहित पूरी कैबिनेट इस योजना को बेहतर ढंग से अमली जामा पहनाने को लेकर संजीदा दिखाई दे रही है। प्रशासन के अफसरों के अलावा भारतीय जनता पार्टी की यूथ विंग भी केंद्रों में नजर आई और महिलाओं को फॉर्म भरने के दौरान आ रही दिक्कतों को दूर करने का प्रयास किया।
जगदलपुर शहर के साथ साथ बस्तर और बस्तर ही नहीं पूरे छत्तीसगढ़ में इस योजना को एक अभियान के रूप में लिया गया है और ये देखने को मिल रहा है हर जगह। चूँकि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी महतारियों के, माताओं बहनों की मदद के लिए आगे आए हुए हैं और बड़ा उत्साह है, एक उत्साह का वातावरण है, खुशी है कि महिलाएं सशक्त हो रही हैं, आर्थिक रूप से मजबूत हो रही हैं, उनका परिवार मजबूत होगा।
बस्तर जिले में रहने वाली विवाहित महिलाओं ने प्रदेश की विष्णुदेव सरकार और केंद्र की मोदी सरकार का आभार जताया है। उनका कहना है कि महिलाओं की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए सरकार ने mahtari vandan yojna लागू की है, जिससे हम सभी को आगे बढ़ने में काफी मदद मिलेगी।
अब मैं मुख्यमंत्री जी को मैं धन्यवाद करती हूँ, हर माह में 1000 दे रहे हैं। मैं उसका कुछ भी करूँगी, मैं खाना बनाने जाती हूँ, कुछ तो लाभ हुआ मुख्यमंत्री तरफ से। धन्यवाद।
मैं यशस्वी प्रधानमंत्री narendra modi जी को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि जो वो कहते हैं वो करते हैं और ख़ासकर महिलाओं के लिए जो वो सोचते हैं वो करके दिखाते हैं। आज महतारी वंदन का जो महिलाओं के बारे में सोचे, बहनों के बारे में सोचे कि 100 दिन में मैं अगर हमारी सरकार छत्तीसगढ़ में आती है और यहाँ के मैं मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी को भी मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ।
1000 रुपए की रकम हर महीने उनके खाते में आएगी, जिसका उपयोग वो अपनी और बच्चों सहित घर परिवार की जरूरतों को पूरा करने के लिए करेंगी।
मेरे परिवार में बस मेरे पति से कमाई होती है और बाकी दूसरे का कोई कमाई नहीं है। बस मैं चाहती हूँ ऐसे आगे भी होते रहे मोदी से। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
विष्णुदेव साय जी का बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने महिलाओं के बारे में इतना कुछ सोचा। उस पैसे से हम अपने भी कुछ ज़रूरतमंद चीज़ पूरे कर सकते हैं, बच्चों के भी कर सकते हैं। और बहुत सारी ऐसी चीज़ है जो चीज़ उन्होंने किया है हमारे लिए, उनके लिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ।
बहरहाल 8 मार्च का महिलाएं बेसब्री से इंतजार कर रही हैं। योजना का लाभ लेने के लिए शिविरों में बड़ी संख्या में महिलाएं आवेदन जमा करने के लिए पहुंच रही हैं। जगदलपुर से रजत वाजपेयी की रिपोर्ट।